अब free body diagram बनाना सीखते हैं जब फोर्सेस एक्ट कर रहे हो किसी एंगल पे एक बॉडी पे। तो आओ चालू करते हैं एक छोटे से एग्जाम्पल से। मेरे पास यहाँ पे एक हार्ड फ्लैट फ्रिक्शनलेस सरफेस है और इस पे रखी हुई है एक ब्लॉक, एक ब्लॉक जो कि बिल्कुल भी एक्सेलरेट नहीं कर रही है किसी भी डायरेक्शन में, बिल्कुल भी रेस्ट पे रखी हुई है ये। अब मुझे दिया हुआ है कि इस ब्लॉक की वेट ये कुछ 10 न्यूटन्स के बराबर, और मुझे पता लगाना है कि इस ब्लॉक पे कितने फोर्सेस लग रहे हैं। तो मैं चाहूंगा कि तुम इस वीडियो को एक बार पॉज करो और खुद से एक बार ट्राई करो। अब अगर तुमने ट्राई कर लिया है तो आओ देखते हैं। मैं ड्रॉ करने वाला हूं इस ब्लॉक की FBD, free body diagram. और इसे ऐसा इसलिए बोलते हैं क्योंकि ये करने के लिए हम केवल एक बॉडी पे ही फोकस करते हैं, उसके सराउंडिंग्स को बिल्कुल भी ड्रॉ नहीं करते हैं, केवल उस बॉडी को ड्रॉ करते हैं और उस बॉडी पे लगने वाले फोर्सेस को ड्रॉ करते हैं। अब free body diagram बनाने के दो तरीके हैं और इस वीडियो में मैं तुम्हें दोनों दिखाने वाला हूं। अब पहले तरीके को देखते हैं। तो सबसे पहले मैं ड्रॉ कर दूंगा उस बॉडी को जिसके ऊपर लगने वाले फोर्सेस के बारे में हमें बात करना है। तो ये हो गई मेरी बॉडी। अब देखो, मुझे दिया हुआ है कि इस बॉडी की वेट ये है 10 न्यूटन्स के बराबर, और वेट तो ग्रेविटी का फोर्स ही होती है, यानी कि इस ब्लॉक को ग्रेविटी, धरती की ग्रेविटी ये खींच रही होगी नीचे की तरफ, अपने सेंटर की तरफ 10 न्यूटन के फोर्स से। तो ये हो गई ग्रेविटी की फोर्स, इसकी मैग्नीट्यूड बराबर हो जाएगी 10 न्यूटन के बराबर। अब देखो, इस टाइप की free body diagram में हम फोर्स वेक्टर्स को बनाते हैं बॉडी की सेंटर से ही। अब मैं तुमसे ये पूछना चाहूंगा कि क्या इसके अलावा कोई और फोर्स लग रहा होगा इस बॉडी पे? अब देखो, अगर केवल यही फोर्स लग रहा होता बॉडी पे, तो यानी कि नेट फोर्स इस बॉडी पे नीचे के डायरेक्शन में, यानी कि बॉडी को एक्सेलरेट करना चाहिए था नीचे के डायरेक्शन में। लेकिन मैंने तो अभी अभी कहा कि बॉडी तो बिल्कुल भी एक्सेलरेट नहीं कर रही है, बॉडी तो बिल्कुल रेस्ट पे रखी हुई है, यानी कि नेट फोर्स जीरो होना चाहिए इस पे, यानी कि इस बॉडी पे एक फोर्स लगना चाहिए ऊपर के डायरेक्शन में जो कि इस ग्रेविटी के फोर्स को कैंसिल आउट कर जाए। अब ये फोर्स देने वाली है ये हमारी सरफेस। देखो ये सरफेस ये ब्लॉक को ऊपर की तरफ ढकेलेगी, ये इसे नीचे एक्सेलरेट करने से रोकने वाली है। तो यानी कि हमारी ब्लॉक पे एक और फोर्स लग रहा होगा ऊपर के डायरेक्शन में, और ये फोर्स लगा रही होगी हमारी ये सरफेस, और इसकी मैग्नीट्यूड ये तो बराबर होनी चाहिए नीचे वाले फोर्स के मैग्नीट्यूड के, ये बराबर होनी चाहिए 10 न्यूटन्स के, ताकि ये दोनों फोर्सेस एक दूसरे को कैंसिल आउट कर दें और हमारे पास कोई नेट फोर्स नहीं हो वर्टिकल डायरेक्शन में, ताकि कोई नेट एक्सेलरेशन नहीं हो और बॉडी रेस्ट पे ही रहे। अब देखो, वैसे इस फोर्स का हम एक नया नाम देते हैं, इसे हम कहते हैं नॉर्मल फोर्स, और ये लगा रही है सरफेस हमारी ब्लॉक के ऊपर। अब देखो, हमारे पास वाई डायरेक्शन में कोई नेट फोर्स है नहीं, तो कोई नेट एक्सेलरेशन है नहीं, और एक्स डायरेक्शन में तो मैंने कोई फोर्स बनाया ही नहीं है, मुझे कोई यहाँ पे दिख ही नहीं रहा है फोर्स, तो यानी कि एक्स डायरेक्शन में भी कोई नेट एक्सेलरेशन नहीं होने वाला है। तो यानी कि हमने अपनी बॉडी की free body diagram ये अच्छे से बना ली है। तो मैंने तुमसे कहा था कि free body diagram बनाने के दो तरीके हो सकते हैं। अब किन्हीं किन्हीं किताबों में तुम्हें ये दूसरा तरीका भी मिल सकता है। ये होगी तुम्हारी ब्लॉक, और इस बार जो फोर्सेस है ना, ये तुम सेंटर से मत बनाना, बल्कि इस ब्लॉक की बाउंड्री से बना देना, ऐसे। ये हो गई ग्रेविटी की फोर्स, टेन न्यूटन्स और ये नॉर्मल की फोर्स ये यहाँ इस बाउंड्री से ऊपर की तरफ, ये भी टेन न्यूटन नॉर्मल की फोर्स। तो ये हो गया सेकेंड तरीका, तुम किसी भी तरीके का इस्तेमाल कर सकते हो। अब आओ एक दूसरा सवाल लेते हैं। यहाँ इस बार मेरी ब्लॉक तो वही है, लेकिन इस पर एक एक्स्ट्रा फोर्स लग रहा है ट्वेंटी न्यूटन्स का, और वो भी लग रहा है horizontal से सिक्सटी डिग्री के एंगल पे। ये इस ब्लॉक को ऐसे इस डायरेक्शन में पुश कर रहा है। अब मैं चाहूंगा कि तुम इस वीडियो को एक बार पॉज करो और इस ब्लॉक की नई free body diagram खुद से बनाने की कोशिश करो। अब अगर तुमने ट्राई कर लिया है तो आओ देखते हैं। जब मैंने इस सवाल को पहली बार देखा तो मैंने ये सोचा कि ये नई फोर्स लग रही है मेरी ब्लॉक के ऊपर, तो मैं इस नई फोर्स को इस पुरानी free body diagram के ऊपर डायरेक्टली बना देता हूं और मेरा आंसर आ जाएगा। तो मैंने कुछ ऐसे बना दिया। अब तुम ये सोच रहे होगे कि मैंने इस फोर्स को यहाँ इस डायरेक्शन में क्यों बनाया है, ये फोर्स तो इस ब्लॉक को ऐसे ढकेल रही है ना। तो देखो, जनरली जिन वेक्टर्स की हम बात करते हैं उन्हें हम ईजिली ट्रांसलेट कर सकते हैं बिना उन्हें चेंज किए हुए। अगर मैं इस वेक्टर की मैग्नीट्यूड और डायरेक्शन को चेंज नहीं करूं और इसे ट्रांसलेट करूं तो ये वेक्टर सेम ही रहने वाला है। तो चाहे मैं इसे यहाँ लगाऊं चाहे मैं इसे यहाँ लगाऊं, कोई डिफरेंस नहीं आने वाला है। अब देखो, जब हम free body diagram की बात करते हैं, इस वाले टाइप की free body diagram, तो उसमें हम फोर्सेस को बॉडी के सेंटर से बनाते हैं और इसलिए मैंने फोर्स वेक्टर को यहाँ से ड्रॉ किया है। तो हाँ, जब मैंने ये नया फोर्स देखा अपनी ब्लॉक के ऊपर तो मैंने इसे डायरेक्टली अपनी पुरानी free body diagram के ऊपर कुछ ऐसे बना दिया। लेकिन देखो, ये पूरी तरह से सही नहीं है, क्योंकि देखो फोर्सेस की डायरेक्शन ये तो सेम रहने वाली है, लेकिन इनकी मैग्नीट्यूड ये बदल जाएगी। देखो, अब ये वाली जो फोर्स है ना, ये एक्स्ट्रा फोर्स इस ब्लॉक को नीचे की तरफ भी ढकेल रही है और राइट साइड में भी ढकेल रही है। तो अगर तुम वर्टिकली डाउनवर्ड डायरेक्शन में देखो तो ग्रेविटी की फोर्स ये तो टेन न्यूटन अभी भी लग रही है, लेकिन प्लस इस वाली फोर्स का एक कंपोनेंट भी लग रहा है नीचे के डायरेक्शन में। तो टोटल फोर्स नीचे के डायरेक्शन में अब टेन प्लस कुछ लग रहा है, यानी कि बड़ा फोर्स लग रहा है। यानी कि इस फोर्स को बैलेंस करने के लिए ऊपर के डायरेक्शन में मुझे एक बड़ा फोर्स चाहिए ताकि नेट फोर्स वर्टिकल डायरेक्शन में जीरो हो जाए और कोई एक्सेलरेशन नहीं हो ब्लॉक की। तो यानी कि नॉर्मल का फोर्स ये अब केवल टेन न्यूटन्स नहीं हो सकता है। तो ये गलती होने वाली है हमारी एफबीडी में। तो अगर तुम्हें नॉर्मल फोर्स की करेक्ट मैग्नीट्यूड चाहिए तो तुम्हें इस नए वाले फोर्स की कंपोनेंट्स निकालनी पड़ेगी, horizontal और vertical कंपोनेंट। तो इसे करते हैं। अब अगर तुम्हें किसी भी वेक्टर को कंपोनेंट में तोड़ना याद नहीं है तो अब एक बार रिकैप कर लेते हैं। ये मेरे पास एक फोर्स वेक्टर है कुछ ऐसे, इसकी मैग्नीट्यूड मान लो कि एफ न्यूटन्स दी हुई है, एफ, और ये horizontal से कुछ थीटा डिग्रीज बना रहा है। तो अब इसकी horizontal कंपोनेंट ये हो जाएगी कुछ ऐसे, ये हो गई इसकी horizontal कंपोनेंट, और इसकी vertical कंपोनेंट ये हो जाएगी ये वाली कंपोनेंट। हाँ, तो अब इन कंपोनेंट्स की मैग्नीट्यूड निकालने के लिए मैं इस्तेमाल करने वाला हूँ ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियोज का, साइन और कॉस का इस्तेमाल करने वाले हैं यहाँ पे हम। तो यहाँ पे horizontal कंपोनेंट की मैग्नीट्यूड ये आ जाती है as F cos of theta, और यहाँ पे वर्टिकल कंपोनेंट की मैग्नीट्यूड ये आ जाएगी एफ साइन ऑफ थीटा। अब आओ एक और एग्जांपल लेते हैं। मेरे पास एक फोर्स वेक्टर है जो कि नीचे की तरफ पॉइंट कर रहा है ऐसे। अब इसे तोड़ते हैं इसकी horizontal और vertical कंपोनेंट में। तो देखो, इस वाले फोर्स वेक्टर की vertical कंपोनेंट ऊपर की तरफ पॉइंट कर रही थी क्योंकि ये वाला फोर्स वेक्टर ये ऊपर की तरफ पॉइंट कर रहा था। अब ये वाला फोर्स वेक्टर, इसकी मैग्नीट्यूड मान लो कि कुछ एफ है और ये horizontal से कुछ थीटा एंगल बना रहा है, ये पॉइंट कर रहा है नीचे की तरफ, तो इसकी vertical कंपोनेंट ये भी पॉइंट करने वाली है नीचे की तरफ ऐसे, और इसकी horizontal कंपोनेंट ये पॉइंट करेगी लेफ्ट डायरेक्शन में, ये ऐसे। अब देखो, मुझे पता लगाना है इन कंपोनेंट्स की वैल्यू। अब इनका मैग्नीट्यूड सेम है, ये एंगल्स भी सेम है, तो अगर मैं ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियोज का इस्तेमाल करूं तो इन कंपोनेंट्स की मैग्नीट्यूड ये भी सेम ही आने वाली है। ये वाली कंपोनेंट horizontal कंपोनेंट, इसकी मैग्नीट्यूड हो जाएगी एफ कॉस ऑफ थीटा और इसकी मैग्नीट्यूड ये हो जाएगी एफ साइन ऑफ थीटा। बस डायरेक्शन का फर्क पड़ रहा है, और वो इसलिए क्योंकि फोर्स वेक्टर अब उल्टी डायरेक्शन में पॉइंट कर रही है। चलो अब हम अपने पुराने सवाल पे वापस आते हैं। तो ये हो गई हमारी नई वाली फोर्स। अब इसे रिजॉल्व करते हैं इसके horizontal और vertical कंपोनेंट में। तो ये हो जाने वाली है इसकी vertical कंपोनेंट और ये हो जाएगी इसकी horizontal कंपोनेंट, यहाँ से यहाँ तक। अब आओ इसकी मैग्नीट्यूड निकालते हैं। तो इसकी horizontal कंपोनेंट, इसकी मैग्नीट्यूड हो जाएगी hypotenuse into cos of 60 degrees. इसे मैं लिख लेता हूँ यहाँ पे hypotenuse is 20 into cos of 60 degrees. अब cos 60 इसकी वैल्यू हो जाती है हाफ, यानी कि मैं लिखूंगा 20 इंटू हाफ और 20 डिवाइड बाई 2 ये होता है 10 न्यूटन्स। तो 10 न्यूटन्स का फोर्स लग रहा है horizontal डायरेक्शन में। अब इसकी vertical कंपोनेंट ये निकालते हैं। तो इसकी मैग्नीट्यूड ये बराबर हो जाएगी hypotenuse into sine of 60 degrees, 20 into sine 60, और साइन 60 इसकी वैल्यू हो जाती है रूट थ्री बाई टू, तो root three by two into twenty ये हो जाएगा बराबर टेन रूट थ्री के। This is equal to ten root three. तो अब हमने इस फोर्स वेक्टर को तोड़ लिया इसके vertical और horizontal कंपोनेंट में, वो दो कंपोनेंट जो कि सरफेस के परपेंडिकुलर और पैरेलल डायरेक्शन में है। अब इनकी मदद से हम ये पता लगा सकते हैं कि अब हमारी नॉर्मल की फोर्स, इसकी मैग्नीट्यूड क्या होने वाली है। तो आओ इस ब्लॉक की नई free body diagram बनाते हैं। थोड़ी सी यहाँ पे जगह बना लेते हैं। हाँ, तो अब ये हो गया मेरा ब्लॉक, यहाँ पे ये मैंने बना दिया ब्लॉक, और इस ब्लॉक पे लग रहा है ग्रेविटी का फोर्स नीचे के डायरेक्शन में। ये मैं सेकेंड टाइप की free body diagram बना रहा हूँ। एक 10 न्यूटन का ग्रेविटी का फोर्स लग रहा है नीचे के डायरेक्शन में।
अब इसके अलावा एक और फोर्स लग रहा है और वो है इस नई वाली फोर्स का वर्टिकल डायरेक्शन में कंपोनेंट, और इसकी वैल्यू है टेन रूट थ्री के बराबर। तो ये फोर्स हो जाने वाली है टेन रूट थ्री। इसे मैंने थोड़ा लंबा दिखाया है क्योंकि ये थोड़ी बड़ी फोर्स है, टेन रूट थ्री न्यूटन की फोर्स। अब देखो कितना होने वाला है मेरा नॉर्मल फोर्स। अब अगर हम मान रहे हैं कि मेरी ये सरफेस ये बहुत ही स्ट्रांग है, ये इस ब्लॉक को तोड़ के, इस, इस सरफेस को तोड़ के नीचे जाने से रोक रही है, तो इसका मतलब कि ये कंप्लीटली बैलेंस कर रही होगी डाउनवर्ड फोर्स को, यानी कि जो नॉर्मल का फोर्स लग रहा होगा ऊपर के डायरेक्शन में, ये बराबर होने वाला है नेट डाउनवर्ड फोर्स के, यानी कि इसकी वैल्यू हो जाएगी ten plus ten root three newtons के। इतनी फोर्स लग रही है ऊपर के डायरेक्शन में। और यहाँ पे देखो net force in vertical direction ये हो गया है जीरो, यानी कि वर्टिकल डायरेक्शन में कोई एक्सेलरेशन नहीं होने वाला है। अब इस पे एक और फोर्स लग रही है, इस फोर्स का horizontal कंपोनेंट, इसे तो हमने बनाया ही नहीं, तो ये लग रही है इस डायरेक्शन में और इसकी, इसकी वैल्यू दी हुई है कुछ टेन न्यूटन्स, ये हमने अभी अभी कैलकुलेट किया टेन न्यूटन्स। अब देखो यही बहुत ही अच्छी बात है हमारी free body diagram की, क्योंकि इसे देखते ही हम बता सकते हैं कि बॉडी के साथ क्या हो रहा है, बॉडी की मोशन कैसी होने वाली है। अब क्योंकि वर्टिकल डायरेक्शन में नेट फोर्स नहीं है, यानी कि वर्टिकल डायरेक्शन में कोई एक्सेलरेशन नहीं होने वाला है ब्लॉक का, लेकिन ब्लॉक पे एक नेट फोर्स है horizontal डायरेक्शन में टेन न्यूटन्स का, यानी कि ये ब्लॉक ये एक्सेलरेट करने वाली है horizontal डायरेक्शन में।